नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश संधू आपका स्वागत करता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आज के वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे enrolment as an advocate in HP Bar Council. नए एडवोकेट को HP Bar Council में कैसे अपनी Enrollment करवानी है। बड़े सारे लोगों को दिक्कत होती है, कईयों को फीस का पता नहीं होता है, डॉक्यूमेंट्स का पता नहीं होता है। तो हम इस वीडियो के अंदर समझेंगे डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगते हैं, फीस क्या है। आप इस वीडियो को बड़े ध्यान से सुनिएगा और जहां कोई भी पता ना लगे तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं या फिर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे Instagram प्रोफाइल पे, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। जितने भी डॉक्यूमेंट्स की बात इस वीडियो के अंदर की गई है, आपको उन सभी डॉक्यूमेंट्स के तीन फोटोस्टेट करवानी पड़ेंगी, क्योंकि वहाँ पे तीन फोटोस्टेट सबमिट होती हैं। चाहे आपका टेंथ का डॉक्यूमेंट हो, प्लस टू का डॉक्यूमेंट हो, जो आपकी ग्रेजुएशन की डिग्री होती है और साथ में जो मार्कशीट होती है। अगर आप रूसा के अंदर पढ़े हैं तो रूसा के अंदर डीएमसी मिलती है, फिर साथ साथ में आपको डिग्री के लिए भी अप्लाई करना पड़ता है और जितने भी मार्कशीट आपकी पर सेमेस्टर होती हैं, आपको सभी डॉक्यूमेंट वहाँ पे चाहिए। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के आपको तीन तीन फोटोस्टेट करवानी पड़ेंगी। उसके बाद यहाँ पे मैंने आपको पहले बता दिया मार्कशीट्स ऑफ बीए यानी कि ग्रेजुएशन की मार्कशीट आपकी वहाँ पे चाहिए। जो लॉ की मार्कशीट होती हैं पर सेमेस्टर वो भी आपको वहाँ पे चाहिए।
यहाँ पे आपको एक और बात ध्यान में रखनी है, अगर आपको किसी भी सेमेस्टर में कंपार्टमेंट आई है तो वो भी मार्कशीट वहाँ पे लगती है, आपको वो भी मार्कशीट साथ में वहाँ पे ले जानी पड़ेंगी।
जो प्रोविजनल डिग्री होती है या फिर जो सर्टिफिकेट होता है और जो लॉ की डिग्री होती है वो भी आपको वहाँ पे चाहिए होती है। नेक्स्ट में आता है आपका जो अटेंडेंस सर्टिफिकेट होता है या जो मूट कोर्ट सर्टिफिकेट होता है वो आपको वहाँ पे मिलता है डिपार्टमेंट में जहाँ से आपने लॉ की होती है। उसके बाद आता है आपका करेक्टर सर्टिफिकेट जो आपको डिपार्टमेंट से ही मिलता है जहाँ से आपने लॉ की होती है। उसके बाद चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स वहाँ पे लगती हैं और लास्ट में आता है आपका हिमाचली बोनाफाइड। तो ये सारे डॉक्यूमेंट हैं जो वहाँ पे लगते हैं अगर आपको as a new advocate enrol होना है HP Bar Council में। जहाँ तक फ़ीस की बात है, आपको दो टाइम फ़ी पे करनी पड़ती है। पहली बार जब आप रजिस्ट्रेशन के लिए जाते हैं, मतलब कि जब आप वहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स को सबमिट करवाते हैं तो वहाँ पे आपको फ़ी पे करनी पड़ती है थर्टी टू थाउजेंड रुपीज़। और उसके बाद जब आपको एक महीने बाद ओथ के लिए बुलाया जाता है तब भी आपकी फ़ीस वहाँ पे लगती है। हालांकि यहाँ पे फ़ीस में कोई डिफरेंस हो सकता है, फ़ीस ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है। ओथ लेने के समय कितनी फ़ीस लगेगी आपकी वो आपको उस समय बता दिया जाता है। तो ये था इस वीडियो के अंदर जो HP Bar Council की वेबसाइट है वो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ऐसे लेटेस्ट अपडेट के लिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you and thanks for watching.